Hello student, welcome back to my channel Samrat academy. Student, जितने बच्चे 1 मार्च को गणित का पेपर देने वाले हो तो उनके लिए वीडियो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप class 10th में है और 1 मार्च को पेपर देने वाले हो गणित का, तो मेरे प्यारों एक वायरल पेपर आप लोगों के लिए लेकर आ गया हूँ। 822 आईबी कोड है मेरे प्यारों बच्चों, और इस कोड का पेपर आपके एग्जाम में 100% बनने वाला है। और यह गणित का पेपर है, देख पा रहे हो 2025 का पेपर है और पूर्णांक है जो मेरे प्यारे बच्चों 70 नंबर का। सारे बच्चों का 70 में 70 नंबर आएगा, चाहे वो गणित में भले ही तेज हो भले ही कमजोर हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि मैं पूरा का पूरा सोल्यूशन एक एक स्टेप करके बताया हूँ। एक क्वेश्चन को कम से कम 2-3 बार प्रैक्टिस करके जाना मेरे प्यारे बच्चों, और एडमिट कार्ड लेकर जाना, सही सही अनुक्रमांक और सही सही नाम यहाँ पे अपना डाल लीजिएगा। और ये पेपर 70 नंबर का, और इस 70 नंबर के पेपर को हल करने के लिए आपके पास जो टाइमिंग दिया जाएगा 3 घंटे 15 मिनट का समय दिया जाएगा इस पेपर को हल करने के लिए। गारंटी है मेरा कि अगर इस वीडियो को पूरा देख लेते हो, इसमें जितने क्वेश्चन सारे क्वेश्चन को तैयार कर लेते हो, तो 2.5 घंटे के अंदर में सारे के सारे पेपर करके चले आओगे। तो इसलिए वीडियो को शेयर कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। एक लाइक तो बनता है आप लोगों के लिए, क्योंकि मेरे प्यारे बच्चों बहुत अच्छे तरीके से मैंने यहाँ पे एक एक क्वेश्चन पर डिस्कस किया और एक एक क्वेश्चन को बताया है। यहाँ पे देखिए नोट है, बोला है कि प्रारंभ के 15 मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है। 15 मिनट इस पेपर को पढ़ेंगे आप और 3 घंटे में इस पेपर को सॉल्व करेंगे। समझ में आ गया आप लोगों को? निर्देश पढ़ेंगे। निर्देश में पहला निर्देश, सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। इसमें जितने प्रश्न दिए गए हैं सारे प्रश्न करना अनिवार्य है आप लोगों को। वहीं दूसरा है, इस प्रश्न पत्र के अ और ब दो खंड है, मतलब यह पेपर जो है दो खंडों में विभाजित है, एक तो खंड अ में, दूसरा खंड ब में, दो खंडों में यह पेपर बना हुआ है। और तीसरा है कि खंड अ में एक अंक के 20 बहुविकल्पीय प्रश्न है। खंड अ में एक अंक के 20 बहुविकल्पीय प्रश्न है, मतलब 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा एक एक नंबर का, तो 20 नंबर का 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन 20 नंबर का पूछा जाएगा खंड अ में। इसके बाद आता है खंड ब, और खंड ब में 50 अंक के विस्तृत उत्तरीय प्रश्न रहेंगे। उसमें आपको अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय 2 और 4 और 6 नंबर वाले प्रश्न देखने को मिलेंगे। इसके बाद बोला है कि खंड ब में कुल प्रश्नों की संख्या कितनी रहेगी, 5 रहेगी। फिर बोला है प्रत्येक प्रश्न के आरंभ में स्पष्ट लिख दिया गया है कि उसके कितने खंड आपको करने हैं, मतलब हर एक, मतलब प्रत्येक प्रश्न के आरंभ में लिखा गया है आपको कि कितने खंड करना है, तो उतने ही आपको खंड करने होंगे। इसके बाद है प्रश्न के अंक उनके सम्मुख अंकित है। हर एक प्रश्न के आगे आपको बताया गया होगा कि वो प्रश्न 1 नंबर का है, 2 नंबर का है, कि 4 नंबर का है, कि 6 नंबर का है, जितना भी नंबर का होगा उसके सामने लिखा हुआ आपको मिलेगा। अगला निर्देश क्या बोला है कि प्रथम प्रश्न से आरंभ कीजिए और अंतिम प्रश्न तक करते जाइए, जो प्रश्न न आता हो उस पर समय नष्ट न कीजिए। कह रहा है कि प्रथम प्रश्न से आरंभ कीजिए और अंतिम प्रश्नों तक करते जाइए, जो प्रश्न अगर आपको नहीं आ रहा है उस पर समय नष्ट करने की जरूरत नहीं है, आगे बढ़ जाइए। लेकिन ऐसा हो ही नहीं सकता, अगर वीडियो आप पूरा देखते हो तो कोई प्रश्न छोड़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, पूरा का पूरा प्रश्न करते चले जाओगे।
अगला है करा कि यदि रफ कार्य के लिए स्थान अपेक्षित है तो उत्तर पुस्तिका के बाएं पृष्ठ पर कीजिए, फिर काट दीजिए, उस पृष्ठ पर कोई हल ना कीजिए। कहने का मतलब कि यदि रफ कार्य करना चाहते हैं तो जो आपको कॉपी मिलेगी, कॉपी के लास्ट साइड पे आपको रफ कार्य करना है और वहां पे लिख भी दीजिएगा कि रफ कार्य। रफ कार्य लिखने के बाद जो भी रफ कार्य करेंगे उसको इस तरह काट देना है आपको, उस पर कोई हल नहीं करना है। इसके बाद रचना के प्रश्नों को हल में रचना रेखाएं न मिटाएं यदि पूछा गया तो रचना के पद संक्षेप में अवश्य लिखें। कहने का मतलब है कि कभी-कभी रचना वाला प्रश्न आता है और रचना वाले प्रश्न को आपको मिटाना है, कोई भी रचना अगर किए रहेंगे तो उसको मिटाना नहीं है, उसको उसी तरह पेंसिल से किए हैं तो छोड़ देना है। इसके बाद है अगला कि जिन प्रश्नों के हल में चित्र खींचना आवश्यक है उसमें स्वच्छ एवं शुद्ध चित्र अवश्य खींचिए, बिना चित्र के ऐसे हल अपूर्ण और अशुद्ध माने जाएंगे। कहने का मतलब है कि जिन प्रश्नों में अगर चित्र आपको बनाना है तो उसमें चित्र बनाइए, नहीं चित्र बनाएंगे तो देखिए स्पष्ट रूप से बोला है कि ऐसे हल को अपूर्ण माना जाएगा, ठीक है, अशुद्ध माना जाएगा, उसमें नंबर आपको काट लिए जाएंगे। तो जो चित्र बनाने वाले प्रश्न होंगे उसमें चित्र भी बनाना पड़ेगा आपको। पेपर यहाँ से स्टार्ट होता है खंड और खंड अ में क्या है, बहुविकल्पीय प्रश्न है, ठीक है। देखिए पहला प्रश्न क्या है, एक एक प्रश्न बहुत आसान तरीके से आपको बताऊंगा। कह रहा है कि यदि पैंसठ और 117 के एचसीएफ को पैंसठ पी माइनस एक सौ सत्रह के रूप में व्यक्त किया जाए तो पी का मान होगा। बिल्कुल आसान तरीके से बताऊंगा, एक एक वर्ड समझाने का प्रयास करूंगा कि ताकि हर एक बच्चे का सत्तर में सत्तर नंबर आए। पेज मैंने ले लिया, बोला है कि पैंसठ और 117 का एचसीएफ इतना है, तो जाहिर सी बात है कि आप क्या कीजिए कि पैंसठ और 117 का एचसीएफ निकालिए और एचसीएफ को उसके बराबर कर दीजिए इसके इतना, फिर खुद ही आपको पी का वैल्यू मालूम चल जाएगा। कैसे, देखिए सबसे पहले आप करोगे क्या मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पे लिखोगे पैंसठ, ठीक है, और यहाँ पे लिखोगे नीचे 117। पैंसठ का मेरे प्यारे बच्चों अगर आप फैक्टराइज करो तो पैंसठ को आप किससे कटाओगे, पांच से, तो इसे लिख सकते हो पांच गुणे तेरह, क्योंकि तेरह पांच पैंसठ होता है, लिख सकते हो बिल्कुल। अब बाजू गुणनखंड करोगे तो इसी तरह होगा। 117 क्या होगा, तो तीन से कटाओगे तो तीन तिहाई नौ और तेरह नवा एक सौ सत्रह, इसको हम लोग लिख सकते हैं तीन गुणे तीन गुणे तेरह। कोई दिक्कत है यहां तक बताइए, किसी भी बच्चों को यहां तक दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। इसलिए हमें तो करना है एचसीएफ। क्या करना है मेरे प्यारे बच्चों, एचसीएफ। एचसीएफ को हिंदी में बोलते हैं मौसा, ये भी बात आप लोग याद रखिएगा। एचसीएफ को हिंदी में क्या बोलते हैं, मौसा बोलते हैं। मौसा कैसे निकाला जाता है, एचसीएफ कैसे निकाला जाता है, जो दोनों में कॉमन हो। जैसे तेरह इसमें भी है मेरे प्यारे बच्चों और तेरह इसमें भी है, तो दोनों में तेरह कॉमन हो रहा है, इसलिए तेरह ही क्या होगा, एचसीएफ होगा। तो यहाँ पे जो एचसीएफ आ गया मेरे प्यारे बच्चों कितना आ गया, तेरह, तेरह एचसीएफ आ गया। और उसने बोला है कि पैंसठ और एक सौ सत्रह के एचसीएफ को इतना के रूप में व्यक्त किया जाए, तो तेरह को इसके बराबर कर दो। तो आप मेरे प्यारे बच्चों क्या करोगे, लिखोगे चूंकि आप लिखोगे पैंसठ पी माइनस एक सौ सत्रह बराबर कर दोगे क्या, तेरह के।
क्लियर। अब इसको हल कर लीजिए। चलिए हल करते हैं, मैं पेन पेन चेंज कर देता हूं। ये हो जाएगा आपका पैंसठ पी बराबर ये हो जाएगा तेरह, अब माइनस एक सौ सत्रह उधर भेज दोगे तो हो जाएगा एक प्लस के एक सौ सत्रह, कोई दिक्कत नहीं। ये हो जाएगा आपका पैंसठ पी बराबर सात तीन दस एक एक दो एक तीन और यहाँ पे हो जाएगा एक, एक सौ तीस। यहां से आप पी का वैल्यू ज्ञात कर लीजिए, तो पी बराबर क्या हो जाएगा एक सौ तीस, पैंसठ गुणा में इधर आएगा तो पैंसठ किस में आ जाएगा भाग, और पैंसठ दूनी के कितना होता है मेरे प्यारे बच्चों एक सौ तीस, तो P बराबर क्या आ गया दो, और P का वैल्यू क्या आ गया दो। आई इसी का वैल्यू तो पूछा था, देखिए पूछा था कि P का मान होगा, तो P का मान कितना आ गया दो आ गया। जब आप देखोगे तो दूसरा वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो B वाला जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया आप लोगों को? अब इतना आसान कोई बता पाएगा आपको नहीं, इतना डिटेल में कोई आपको नहीं बता पाएगा मेरे प्यारे बच्चों। तो इसलिए इसलिए मैं बता रहा हूं क्योंकि ये पेपर बनने वाले हैं और सत्तर में सत्तर नंबर सारे बच्चों का चाहिए, इसलिए मैं इतना डिटेल से बता रहा हूँ। और एक दो बार प्रैक्टिस करके जानी है आपको। आगे बढ़ेंगे मेरे प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न देख लीजिए क्या है, प्रश्न नंबर दूसरा। प्रश्न नंबर दूसरा है कि टू टेन पैंतालीस अंश बटे वन प्लस टेन स्क्वायर पैंतालीस अंश का मान पूछा है, क्या होगा। ये भी प्रश्न एक नंबर के लिए और अगला प्रश्न वाला भी एक नंबर का था। बहुविकल्पीय प्रश्न है ना, तो सारे बहुविकल्पीय प्रश्न एक एक नंबर के ही पूछे जाएंगे। तो टू टेन पैंतालीस अंश बटे वन प्लस टेन स्क्वायर पैंतालीस अंश का मान क्या होगा। इसमें कुछ करने की जरूरत नहीं, बस वैल्यू जिसको मालूम है उसका काम बन जाएगा। तो पहले प्रश्न नोट करते हैं। यहाँ पे दिया है टू टेन पैंतालीस अंश, हम लोग नोट करेंगे टू टेन पैंतालीस अंश और बटे में बटे मैंने लगा दिया वन प्लस, यहाँ लिखेंगे वन प्लस टेन स्क्वायर पैंतालीस अंश, लिखेंगे टेन स्क्वायर पैंतालीस अंश। ठीक है, अब इसे हल करेंगे, देखिए कैसे। अब मेरे प्यारे बच्चों हो जाएगा टू, तो टू गुणे टेन पैंतालीस अंश का मान कितना होता है मेरे प्यारे बच्चों, टेन पैंतालीस अंश का मान एक होता है, तो आप लिखो यहाँ पे एक बटे में वन प्लस टेन स्क्वायर पैंतालीस अंश, तो टेन पैंतालीस अंश का मान तो एक था, इसका स्क्वायर करना है तो इसका स्क्वायर कर दीजिए आप सिंपल। तो दो का गुणा एक में करोगे तो दो एकम दो और बटे में एक प्लस एक का स्क्वायर करोगे तो एक ही आने वाला है, तो ऊपर तो दो हो गया और नीचे भी एक एक जोड़ोगे तो दो, और दो से दो में भाग दोगे तो कितना आएगा एक। तो इसको हल करने पे कितना प्राप्त हुआ एक, तो इसका मान कितना होगा एक, मतलब सी वाला ऑप्शन जो होगा बिल्कुल राइट आंसर होगा। बताइए कितना सिंपल है, वैल्यू आपको मालूम है, आंसर आपके पास है। चलिए मेरे प्यारे बच्चों अगला प्रश्न हल कर लेते हैं। देखिए प्रश्न नंबर तीसरा, देखिए प्रश्न नंबर तीसरा क्या है, ये भी बहुत आसान है। तीसरा प्रश्न है पंद्रह अठारह और चौबीस का लस है। अब मेरे प्यारे बच्चों देखिए लस ज्ञात करना है, बिल्कुल आसान है। लस कैसे ज्ञात किया जाता है देखिए, तो पंद्रह अठारह चौबीस का लस ज्ञात करना है तो आप यहाँ पे लिखेंगे पंद्रह, नीचे लिखेंगे अट्ठारह, इसके नीचे लिखेंगे चौबीस। यही तीन दिया है ना अंक, इनका हमें लस ज्ञात करना है। पंद्रह को हम लोग फैक्टराइज करेंगे तो तीन गुणे पांच, तीन पांच पंद्रह, इसको करेंगे तो ये हो जाएगा दो तिहाई छह और छह त्रि अट्ठारह। अभाज्य गुणनखंड के रूप में हमेशा फैक्टराइज किया जाता है। चौबीस को क्या लिखोगे, दो से कटाओगे तो बारह बार में, दो से कटाओगे तो मेरे प्यारे बच्चों छह बार में, फिर दो दुना के चार और चार दूनी के आठ और आठ त्रि के चौबीस। ठीक है, इस तरह फैक्टराइज कर सकते हैं हम, बिल्कुल बिल्कुल कर सकते हैं। हमें ज्ञात करना है लस, हमें क्या ज्ञात करना है मेरे प्यारे बच्चों, लस ज्ञात करना है। आज लस क्या कहता है उसको ध्यान से समझिए। लस मेरे प्यारे बच्चों ये कहता है कि जो कॉमन मिल रहा है उसको ले लो और जो कॉमन नहीं मिल रहा है उसको भी ले लो, ये कहने का मतलब है। तो कॉमन देखिए, पहले दो को देखते हैं, तो दो इसमें है, दो इसमें भी है, दो इसमें नहीं है। ठीक है, एक ट्रिक बता देता हूं, तुरंत आप लस निकाल दोगे। ट्रिक की मदद समझिए। ट्रिक क्या कहता है लस निकालने का, कि जितनी भी अभाज्य संख्या है सबको लिख लो। तो इसमें अभाज्य संख्या कौन कौन सी दिख रही है, एक तो दो, एक तो तीन, एक तो पांच, तीन ही ऐसी अभाज्य संख्या है ना, दो तीन पांच। तो आप लिखोगे दो गुणे तीन गुणे पांच, लिख दिया। और इनकी सबसे बड़ी घात लिख लो कि दो की सबसे बड़ी घात, तो दो कितनी बार है मेरे प्यारे बच्चों, तो एक दो तीन, दो तीन बार है, तो दो की सबसे बड़ी घात तो तीन है, तो दो पे पावर तीन लिख दो। इसी तरह तीन की सबसे बड़ी घात क्या है, तो तीन की सबसे बड़ी घात दो है, क्योंकि तीन स्क्वायर इसको हम लोग लिख सकते हैं, तो दो लिख दिया आपने। पांच की सबसे बड़ी बड़ी बात क्या है, तो पांच तो एक ही है, तो एक ही आप लिखोगे। तो ये दो पे पावर तीन का मतलब दो दूनी के चार, दूनी के आठ हो गया। तीन पे पावर दो का मतलब तीन तिहाई नौ, पांच पे पावर एक मतलब पांच। अभी हो जाएगा आठ पांच चालीस और चालीस नवा चार नवा छत्तीस, तीन सौ साठ, तीन सौ साठ हो गया मेरे प्यारो। चलो लस। अब बताइए कितना सिंपल है। तो जब भी लस निकालना है ना, तो जितने भी अभाज्य संख्या है उसको लिख लो और उनकी बड़ी घात को लिख लो, यह होता है लस का ट्रिक। तीन सौ साठ, चलिए देखते हैं, तीन सौ साठ डी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ये भी प्रश्न एक नंबर का था। तो इतना आसान आपको कोई नहीं बता पाएगा जितना मैं बता रहा हूँ, जितना भी हो सके उतना ट्रिक भी आपको बता रहा हूँ कि ट्रिक भी जानते रहोगे तो बिल्कुल आसान तरीके से उसको कर पाओगे। अब मेरे प्यारे बच्चों चौथा प्रश्न देखिए क्या है, कह रहा है कि एक सौ अड़तालीस और एक सौ पचासी का सरलतम रूप है। सरलतम रूप मतलब इसको काट कर इतना छोटा कर दीजिए कि उसके बाद कटने लायक न हो, तो सरलतम। अब आप इसको कटाओगे, दो से कटाओगे, नीचे दो से, फिर तीन से कटाओगे, फिर चार से कटा, चार से कटाओगे, ये काम करने की जरूरत नहीं है। जब आपको सरलतम रूप पूछा है तो डायरेक्ट एक ही बार ऐसी संख्या लिखोगे कि इसका सरलतम रूप आ जाएगा। वो क्या होता है कि पहले इन दोनों का आप एचसीएफ निकाल लो। एचसीएफ कैसे निकालते हैं, तो भाग विधि द्वारा एचसीएफ निकाल लो। तो ये हो जाएगा मेरे प्यारे, भाग विधि द्वारा एचसीएफ कैसे निकाला जाता है, छोटी संख्या का बड़ी संख्या में भाग दिया जाता है। तो एक सौ अड़तालीस का भाग देंगे हम लोग किसमें, वन एटी फाइव में, एक सौ पचासी में देंगे। ठीक है, अब एक सौ अड़तालीस का जब एक सौ पचासी में भाग दोगे, भाग जाएगा एक बार, तो यहाँ लिखोगे एक सौ अड़तालीस।
तो यहाँ पांच में से आठ नहीं जाएगा, हासिल लगा तो पंद्रह, पंद्रह में से आठ गया तो आठ सात पंद्रह, सात बचेगा, यहाँ सात बचेगा, सात में से चार गया तो तीन, ये हो जाएगा कैंसिल, सैंतीस हो गया। अब सैंतीस का भाग दे दीजिए किस में, इस वाले में एक सौ अड़तालीस, क्योंकि भाग द्वारा निकालना जानते हैं ना आप लोग, एचसीएफ बिल्कुल जानते हैं। अब सैंतीस का पहाड़ा कितने बार पढ़ेंगे, चार तीन बारह, चार बार चला जाएगा, तो हो जाएगा सात चौक अट्ठाईस, चार तीन बारह दो चौदह, लीजिए सैंतीस चौको एक सौ अड़तालीस होता ही है, पूरा का पूरा कैंसिल। तो जिससे कैंसिल होता है वही एचसीएफ कहलाता है। तो एचसीएफ यहाँ पे क्या हो जाएगा सैंतीस। अब ये एचसीएफ सैंतीस हो गया ना। अब सिंपल एक तरीका आपको बताता हूँ, सैंतीस आ गया एचसीएफ। अब आपको क्या करना है कि जो दिया है ना एक सौ अड़तालीस बटे एक सौ पचासी, इसका आपको याद करना सरलतम रूप। तो एचसीएफ कितना आया मेरे प्यारे बच्चों, सैंतीस आया है। तो सैंतीस का भाग ऊपर भी दे दीजिए और सैंतीस का भाग नीचे भी दे दीजिए, जो कट के आएगा वही सरलतम रूप होगा। तो सैंतीस चौको कितना होता है मेरे प्यारे बच्चों, एक सौ अड़तालीस, तो ये तो चार हो जाएगा। और सैंतीस पांचे कितना होता है एक सौ पचासी, तो ये पांच हो गया, तो चार बटे पांच। अब बताइए चार बटे पांच किसी से कटेगा, नहीं कटेगा, तो यही पूरा इसका क्या कहलाएगा, सरलतम रूप कहलाएगा मेरे प्यारे बच्चों। तो चार बटे पांच जो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चार बटे पांच का मतलब ए वाला ऑप्शन, ए वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चौथा प्रश्न भी मैंने आप लोगों को बेहतरीन तरीके से समझा दिया, कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए आप लोगों को। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर पांचवा। देखिए प्रश्न नंबर पांचवा के इसको भी अच्छे तरीके से मैं आपको बताने वाला हूं। देखिए प्रश्न नंबर पांचवा है कि P के किस मान के लिए समीकरण तीन एक्स माइनस वाई प्लस आठ बराबर जीरो और छह एक्स माइनस पी वाई बराबर सोलह संपाती रेखाएं निरूपित करती हैं। यह प्रश्न है, वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है मेरे प्यारे बच्चों। देखिए इसे कैसे हम लोग हल करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग इसे कैसे हल करेंगे उसको देखिए। तो हम एक पेज ले लेते हैं, फिर उसको मैं समझाता हूं। कह रहा है कि P के किस मान के लिए दो समीकरण दिया है, अब बोला है कि संपाती रेखाएं हैं। सबसे पहले तो आपको जानना पड़ेगा कि संपाती रेखाएं का निरूपण क्या होता है, जब भी संपाती रेखा पूछता है। तो देखिए संपाती रेखा यहां लिखेंगे संपाती रेखाएं। तो संपाती रेखाएं जब भी पूछेगा तो उसका इक्वेशन होता है मेरे प्यारे बच्चों कि ए वन बाटा ए टू जो होता है वह बराबर होता है बी वन बाटा बी टू के, और यह भी बराबर होता है सी वन बाटा सी टू के। यह मेरे पास जो निरूपण होता है संपाती रेखा होने का, ठीक है। अब मेरे पास जो दो समीकरण आपके पास दिया है, एक तो दिया है तीन एक्स माइनस वाई प्लस आठ बराबर जीरो, और एक आपका दिया है मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे छह एक्स माइनस पी वाई बराबर सोलह दे रखा है। सबसे पहले आप क्या करोगे कि अगर इधर जीरो है तो इधर भी जीरो होना चाहिए, तो सोलह को इधर लाओ, तो सोलह को जब इधर लाओगे तो ये हो जाएगा छह x minus P Y plus सोलह इधर आएगा तो माइनस सोलह बराबर जीरो, इधर भी जीरो हो गया, इधर भी जीरो हो गया। ये तो पहली रेखा का समीकरण हो गया, दूसरी रेखा का समीकरण हो गया, ठीक है। तो इसे हम लोग A one x plus B one Y plus C one बराबर जीरो, ये पहली रेखा का समीकरण, इससे तुलना करेंगे।
और ये दूसरी रेखा का समीकरण है, तो इसे हम लोग A two x plus B two y plus C two बराबर जीरो इससे तुलना करेंगे। तो तुलना करेंगे मेरे प्यारे बच्चों, तो यहाँ से एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा, तो ए वन बराबर क्या आएगा तीन। इसी तरह बी वन बराबर वाई से वाई कैंसिल, तो वाई के आगे एक छिपा हुआ है, ठीक है, तो बी वन बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पे माइनस एक। इसी तरह सी वन बराबर क्या हो जाएगा, सी वन बराबर तो आठ हो जाएगा। तो यहाँ A one B one C one का वैल्यू निकल गया। इसी तरह मेरे प्यारे बच्चों यहाँ से एक्स से एक्स कैंसिल होगा तो ए टू बराबर क्या आ जाएगा छह। अब वाई से वाई कैंसिल होगा तो बी टू बराबर माइनस के पी, तो बी टू बराबर हो जाएगा माइनस का पी। और यहाँ पे सी टू निकालूं तो सी टू बराबर क्या हो जाएगा माइनस के सोलह, तो हो जाएगा माइनस के सोलह। तो यहाँ पे A one B one C one, यहाँ पे A two B two C two, तीनों वैल्यू निकल गया। अब इस वाले फार्मूले पे पुटअप कर दीजिए, ए वन बटा ए टू, तो ए वन का वैल्यू तीन और ए टू का वैल्यू यहाँ से हो जाएगा छह बराबर बी वन बटा बी टू, बी वन का वैल्यू यहाँ से हो जाएगा माइनस के एक और बी टू का वैल्यू यहाँ से हो जाएगा माइनस के पी बराबर सी वन बटा सी टू, सी वन का वैल्यू तो यहाँ से आठ और सी टू का वैल्यू यहाँ से हो जाएगा माइनस के सोलह हो जाएगा। तो आप मेरे प्यारे बच्चों यहीं से आप हल कर सकते हो, इन्हीं दोनों से आप हल कर सकते हो या आप इन दोनों से हल कर सकते हो। तो यहाँ पे करना क्या है, माइनस से माइनस कैंसिल, पी का गुणा तीन में करोगे तो हो जाएगा थ्री पी बराबर छह का गुणा एक में करोगे तो छह, और यहाँ से पी का वैल्यू निकालोगे तो पी बराबर तीन दूनी के छह, तो पी बराबर क्या आ जाएगा दो आ जाएगा। और यही पी का मान पूछा था मेरे प्यारे बच्चों कि पी के किस मान के लिए। तो चलिए ऑप्शन देखते हैं। तो पी बराबर दो आया है ना मेरे प्यारे बच्चों, तो देखिए बी वाला ऑप्शन जो होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, पी बराबर दो। समझ में आ गया, किसी भी बच्चे को डाउट नहीं होना चाहिए। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर सिक्स क्या है। कह रहा है कि यदि तीन यक्स प्लस दो पी वाई बराबर दो और दो यक्स प्लस पांच वाई प्लस एक बराबर जीरो द्वारा निरूपित रेखाएं परस्पर समांतर हैं तो पी का मान होगा। अभी हमने क्या देखा, संपाती था, तो संपाती के कंडीशन में मेरे प्यारे बच्चों हमने पी का वैल्यू ज्ञात करा। सेम सवाल है लेकिन यहाँ पे रेखाएं समांतर बोल दिया, वो संपाती था या समांतर है, अब पी का ही वैल्यू पूछा है। सेम उसी कैटेगरी का प्रश्न है, सेम उसी मेथड से लगेगा, बस यहाँ पे संपाती और यहाँ पे समांतर। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग जानेंगे समांतर। जब समांतर बोल दे तब क्या होगा रेखाएं, तो समांतर रेखाएं जब भी बोले तो आपको याद होना चाहिए, निरूपण याद है तो आप सब कुछ कर पाओगे। तो समांतर रेखा होगा तो उसका निरूपण क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों, उसका होता है कि ए वन बाटा ए टू तो बराबर हो जाता है बी वन बाटा बी टू के, लेकिन यह बराबर नहीं होता है सी वन बाटा सी टू के। संपाति में तो तीनों बराबर हो रहा था अभी हमने देखा, लेकिन समांतर में जो सी वन बटा सी टू है बराबर नहीं होता है बी वन बटा बी टू के। यह बात आपको याद होना चाहिए। फिर सेम उसी तरह का प्रश्न है, दोनों इक्वेशन उतारिए, क्या है तीन एक्स प्लस दो पी वाई और बराबर इधर आपका दो दिया हुआ है, और एक आपका समीकरण इधर है दो एक्स प्लस पांच वाई प्लस एक बराबर क्या दे रखा है, जीरो दे रखा है। सबसे पहले मेरे प्यारे बच्चों आप करोगे क्या, इधर जीरो है तो इसको भी जीरो बनाओ, तो इस दो के इधर लाओ, तो इस दो को लाओगे तो ये हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों तीन एक्स प्लस दो पी वाई प्लस दो इधर आएगा तो माइनस के दो बराबर जीरो, और ये वाला तो सही है भाई। तो ये पहली रेखा का समीकरण है, दूसरी रेखा का समीकरण मैंने आप लोगों को कहा था ये पहली रेखा का है तो ये हो जाएगा A one x plus B one Y plus C one बराबर जीरो, इससे आप तुलना कर दीजिए। और ये दूसरी रेखा का समीकरण है तो ये हो जाएगा A two x plus B two Y plus C two बराबर जीरो, इससे तुलना कर दीजिए। जब दोनों को आप तुलना करोगे तो एक्स से एक्स ये वाला कैंसिल हो जाएगा, तो ए वन बराबर आ जाएगा तीन, वाई से वाई ये कैंसिल हो जाएगा, तो बी वन बराबर क्या आ जाएगा टू पी और सी वन बराबर आपका माइनस के दो। क्लियर है। इसी तरह यहाँ से एक्स से एक्स कैंसिल होगा तो ए टू बराबर दो, इस वाई से यह वाई कैंसिल हो जाएगा तो बी टू बराबर पाँच और सी टू बराबर हो जाएगा एक। वैल्यू निकल गया, जब वैल्यू निकल गया तो इसे पुटअप कर दीजिए। क्या है ए वन बटा ए टू, तो ए वन का वैल्यू तीन और ए टू का वैल्यू यहाँ से निकला है दो बराबर बी वन बटा बी टू, बी वन का वैल्यू यहाँ से निकल गया टू पी और बी टू का वैल्यू यहाँ से निकल गया आपका पाँच। तो अब हल कीजिए, दो पी का गुणा दो में करोगे तो दो दूनी के चार पी, अब बराबर हो जाएगा पाँच तिहाई पंद्रह, तो पी का वैल्यू निकाल लीजिए, तो पी बराबर क्या हो जाएगा पंद्रह, चार गुणा में उधर जाएगा तो चार भाग में आ जाएगा, तो पी का वैल्यू क्या आ गया पंद्रह बटे के चार। क्या यही आंसर है? बिल्कुल यही आंसर होगा। पंद्रह बटे चार का मतलब पहला वाला ऑप्शन देखिए, पंद्रह बटे के चार दिया है कि नहीं, बिल्कुल दिया है, तो पंद्रह बटे के चार जो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है मेरे प्यारे बच्चों? चलिए आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न देख लीजिए क्या है, प्रश्न नंबर सातवां। देखिए प्रश्न नंबर सातवां क्या है, ये भी प्रश्न बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और सिंपल भी है। यदि पंद्रह कॉट थीटा बराबर आठ तो साइन थीटा का क्या मान होगा, ये प्रश्न हमसे पूछा है। देखिए मेरे प्यारे बच्चों कैसे इसको हल करेंगे, इसके लिए भी मैंने एक पेज ले लिया है हल करने के लिए। अब पंद्रह कॉट थीटा बराबर आठ दिया है और साइन थीटा का वैल्यू हमसे पूछा है, तो पहले जो दिया है पहले आप उसको नोट कीजिए। तो यहाँ पे दे रखा है आपको पंद्रह कॉट थीटा बराबर आठ, वैल्यू आपसे क्या पूछा है, आ, साइन थीटा का वैल्यू आपसे पूछ रखा है कि साइन थीटा बराबर क्या होगा। अब मेरे प्यारे बच्चों सबसे पहले आप यहाँ कॉट थीटा का वैल्यू निकालो, तो ये हो जाएगा आपका कॉट थीटा बराबर आठ, यह पंद्रह गुणा में है, इधर जाएगा तो पंद्रह किस में आ जाएगा, भाग में आ जाएगा, तो कॉट थीटा बराबर आठ बटे पंद्रह हो गया। ठीक है, अब मेरे प्यारे बच्चों सबको मालूम है कि कॉट थीटा बराबर क्या होता है, आधार बटे के लंब होता है। यह बात तो सबको मालूम है ना, आधार बटे के लंब होता है। तो आधार आठ लंब पंद्रह, आपको चाहिए कर्ण, आपको क्या चाहिए कर्ण। कर्ण इसलिए चाहिए क्योंकि साइन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे के कर्ण। तो कर्ण नहीं मालूम रहेगा तो उसका वैल्यू कैसे रखेंगे, तो कर्ण चाहिए। तो पाइथागोरस क्या कहता है, पाइथागोरस का नियम कि कर्ण बराबर जो फार्मूला होता है वो होता है करणी में लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, यह होता है कर्ण बराबर। तो कर्ण निकाल लीजिए यहाँ से सिंपल, तो कर्ण बराबर हो जाएगा करनी में लंब का स्क्वायर, और लंब आपके पास क्या है पंद्रह, तो यहाँ पे हो जाएगा पंद्रह का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, आधार आपके पास आठ है तो आठ का स्क्वायर। तो यहाँ से कर्ण बराबर क्या हो जाएगा, करनी में पंद्रह का स्क्वायर करोगे तो हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों दो सौ पच्चीस, और प्लस आठ का स्क्वायर कर दोगे तो हो जाएगा आपका चौसठ। तो यहाँ पे मेरे प्यारे बच्चों कर्ण बराबर क्या हो जाएगा, करनी में दो सौ पच्चीस और चौसठ जोड़ोगे तो हो जाएगा दो सौ नवासी। अब कर्ण बराबर क्या हो जाएगा, दो सौ नवासी का वर्गमूल क्या होता है सत्रह, तो कर्ण बराबर क्या आ गया सत्रह। और जब कर्ण बराबर सत्रह आ गया तो साइन थीटा बराबर लंब बटे कर्ण होता है, लंब का वैल्यू तो दे ही रखा है पंद्रह और कर्ण का वैल्यू अभी आया है सत्रह, तो पंद्रह बटे सत्रह जो है वो साइन थीटा का वैल्यू हो जाएगा और यही आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं, दिया है पंद्रह बटे सत्रह, तो देखिए डी वाला ऑप्शन पंद्रह बटे सत्रह जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों। बताइए किसी भी बच्चे को परेशानी है नहीं होना चाहिए, इतना डिटेल में कोई नहीं आपको बता सकता है जितना मैं आराम आराम से हर एक वर्ड पे डिफाइन कर रहा हूँ। आगे बढ़ लेते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं, और प्रश्न नंबर क्या है मेरे प्यारे बच्चों, आठवां। चलिए इस पे भी चर्चा कर लेते हैं प्रश्न नंबर आठवां को लेकर। प्रश्न नंबर आठवां क्या है कि यदि त्रिभुज एबीसी तथा त्रिभुज एक्स वाई जेड दो समरूप त्रिभुज हैं तो कोण ए बराबर पचहत्तर अंश और कोण वाई बराबर संतावन अंश हो तो करा कि कोण सी का मान होगा। अब देखिए अभी प्रश्न बहुत ज्यादा सिंपल है, कैसे इसको हल करेंगे ध्यान समझने का प्रयास कीजिए। अब आपको दिया है कि दो त्रिभुज दिया है, दोनों त्रिभुज समरूप हैं, आगे बोल रखा है, तो आप ही बताइए। एक बोला कि त्रिभुज एबीसी, मैं छोटा सा समझाने के लिए त्रिभुज बना लेता हूं। एक पहला त्रिभुज हो गया और यह हमने यहाँ पे इधर दूसरा त्रिभुज ड्रा कर लिया। एक त्रिभुज का नाम मैं रख देता हूँ एबीसी, तो ये हो जाएगा एबीसी, और एक त्रिभुज का नाम मैं रख लेता हूँ X Y Z, X Y Z. यह कोण, यह कोण, यह तीन कोण होते हैं, इसमें भी यह कोण, वाई कोण, यह है जेड कोण। अब दोनों क्या है मेरे प्यारे बच्चों, समरूप। इसने बोला है, क्या बोला है कि त्रिभुज ए बी सी जो है वो समरूप है त्रिभुज किसके, एक्स वाई जेड के। ये ऑलरेडी क्वेश्चन में बोल रखा है मेरे प्यारे बच्चों। और यहाँ बोला है कि कोण ए बराबर पचहत्तर अंश, क्या दिया है, कोण ए बराबर आपको पचहत्तर अंश दे रखा है और साथ ही साथ कोण वाई का वैल्यू दिया है, कोण वाई बराबर संतावन अंश दे रखा है, और कोण सी का मान पूछा है, इस वाले कोण सी का मान पूछा है कि क्या होगा। अब मेरे प्यारे बच्चों आप देख रहे हो इसमें, तो हम देखेंगे त्रिभुज ए बी सी और तथा एक त्रिभुज और मेरे पास है त्रिभुज एक्स वाई जेड। इन दोनों त्रिभुज में हम देख रहे हैं कि दोनों त्रिभुज अगर समरूप है तो हम कह सकते हैं कि ये दोनों भुजाएं समानुपात होंगी, ए बी ए बी बटे में एक्स वाई, तो ए बी बटे में एक्स वाई मैंने लिख दिया, वो बराबर होगा आपका ए सी बटे में एक्स जेड के। तो एक्स जेड के मैंने क्या कर दिया, यहाँ पे बराबर कर दिया। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ तक चीजें क्लियर है, कोई डाउट नहीं। तथा हम ये भी जानते हैं कि कोण ए जो होगा मेरे प्यारे बच्चों, ये जो कोण ए होगा कोण एक्स के बराबर होगा, ये भी बात सही है क्योंकि समरूप है, तो कोण ए कोण एक्स के बराबर हो गया। इसलिए हम कह सकते हैं कि कोण बी जो होगा मेरे प्यारे बच्चों, तो कोण बी किसके बराबर होगा, कोण वाई के, तो कोण वाई के मैंने बराबर कर दिया। और हम लोग जानते हैं कि कोण बी जो होगा मेरे प्यारे बच्चों वो कितना अंश होगा, क्योंकि कोण वाई जो है संतावन अंश है और कोण वाई जो है वो कोण बी के बराबर है, तो कोण वाई अगर संतावन अंश है तो कोण बी भी कितना हो जाएगा, संतावन अंश हो जाएगा। तो कोण बी मेरे प्यारे बच्चों कितना हो गया, संतावन अंश। इसे मैंने समीकरण पहला मान लिया। कोई दिक्कत यहाँ तो कोई दिक्कत किसी बच्चे को होगा ही नहीं। अब हम देखेंगे मेरे प्यारे बच्चों त्रिभुज ए बी सी में, अब सिर्फ त्रिभुज ए बी सी में देखेंगे। अब त्रिभुज ए बी सी में देखिए कि कोण ए प्लस कोण बी कोण सी बराबर एक सौ अस्सी अंश होगा, क्योंकि त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग एक सौ अस्सी अंश होता है। तो आप कहोगे कोण ए प्लस कोण बी और प्लस कोण सी बराबर एक सौ अस्सी अंश होगा, त्रिभुज के तीनों अंतःकोण हैं। ठीक है, अब आपको मालूम है कि कोण ए का वैल्यू दे ही रखा है पचहत्तर अंश, तो यहाँ आप लिखोगे पचहत्तर अंश। कोण बी का वैल्यू अभी मालूम चल गया है संतावन अंश, तो हो जाएगा संतावन अंश। कोण सी का वैल्यू ज्ञात करना है और ये हो गया आपका एक सौ अस्सी अंश। अब संतावन अंश और पचहत्तर अंश मिलकर कितना हो जाएगा, एक सौ बत्तीस अंश, और प्लस कोण सी बराबर हो गया एक सौ अस्सी अंश। आपको ज्ञात करना है कोण सी, तो कोण सी बराबर क्या हो जाएगा, एक सौ अस्सी अंश और प्लस एक सौ बत्तीस उधर भेज दीजिए तो माइनस के एक सौ बत्तीस हो जाएगा। तो यहाँ पे सिंपल आप कोण सी बराबर एक सौ अस्सी में से एक सौ बत्तीस जाएगा तो कितना बचेगा आपका, अड़तालीस अंश, बिल्कुल। तो कोण सी बराबर अड़तालीस अंश, यही इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। कोण सी का वैल्यू कितना गया, अड़तालीस अंश आ गया मेरे प्यारे बच्चों। चलिए देखते हैं, ऑप्शन में दिया है, देना ही चाहिए उसको। अब देख पा भी रहे हो आप कि बी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर है, अड़तालीस अंश। क्लियर है मेरे प्यारे बच्चों, किसी भी बच्चे को परेशानी यहाँ तक नहीं होनी चाहिए। क्लियर है, सारा चीज समझ में आ रहा है आप लोगों को, बहुत अच्छा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर नाइन। देखिए प्रश्न नंबर नाइन क्या है कि बिंदु एम जिसका निर्देशांक आपको दिया है माइनस तीन कमा चार की मूल बिंदु से दूरी पूछा है कि मूल बिंदु से दूरी क्या होगा। चलिए एक पेज ले लेता हूं, इसके बाद समझाता हूं। चलिए, तो एक बिंदु तो दिया है और मूल बिंदु से इसकी दूरी पूछ रहा है कि मूल बिंदु से दूरी क्या होगा। तो यहाँ m है और m का निर्देशांक आपको दिया है माइनस तीन कामा चार और मूल बिंदु से इसकी दूरी पूछा है। तो इस बिंदु को तो मैंने m मान लिया और एक बिंदु यहाँ पे मान लेता हूं, यह है आपका मूल बिंदु, और मूल बिंदु का निर्देशांक क्या होता है, जीरो कामा जीरो होता है। तो मूल बिंदु का निर्देशांक क्या होता है, जीरो कामा जीरो, और m का निर्देशांक आपको दे ही रखा है। अब मेरे प्यारों हम क्या करेंगे, देखिए यह है आपका माइनस तीन कामा चार और यह है आपका जीरो कामा जीरो। अब सबको मालूम है मेरे प्यारे बच्चों कि यह है आपका x one comma y one और यह है आपका x two comma y two. ये बात तो सबको मालूम है, सिंपल है। अब यहाँ पे लगेगा दो बिंदुओं के बीच की दूरी का सूत्र, और दो बिंदुओं के बीच की दूरी का सूत्र क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों, तो वह होता है कि x one minus x two का होल स्क्वायर और प्लस यहाँ पे होता है y one minus y two का होल स्क्वायर। यह होता है दो बिंदुओं के बीच की दूरी का सूत्र। अब यहाँ पे वैल्यू आप रखिए और आंसर ले जाइए, तो करणी में हो जाएगा एक्स वन, एक्स वन का वैल्यू तो यहाँ ऑलरेडी माइनस तीन, तो माइनस तीन, फिर बीच में लगा है माइनस तो आप लगाओगे माइनस, एक्स टू का वैल्यू है जीरो तो आप लिखोगे जीरो, इसका हो गया आपका होल स्क्वायर कोष्टक बंद प्लस वाई वन का वैल्यू कितना है चार माइनस वाई टू का वैल्यू है यहाँ पे जीरो, इसका हो जाएगा होल स्क्वायर। अब इसे हल करेंगे तो हो जाएगा करनी में माइनस तीन और माइनस जीरो मिलकर हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों माइनस के तीन, तो इसका हो जाएगा होल स्क्वायर प्लस चार में से जीरो जाएगा तो हो जाएगा चार, इसका हो जाएगा होल स्क्वायर। तो यहाँ पे हो जाएगा करनी में माइनस तीन का स्क्वायर करोगे तो नौ और चार का स्क्वायर करोगे तो चार चौको सोलह हो जाएगा। अब यहाँ पे मेरे प्यारे बच्चों करनी में हो जाएगा सोलह और नौ कितना होता है पच्चीस होता है। तो यहाँ पे अब हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों पच्चीस को हम क्या लिख सकते हैं पांच गुणे पांच लिख सकते हैं। अब ये दो पांच में से एक पांच बाहर आ जाएगा तो पांच, तो पांच इकाई जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों, पांच इकाई। ऑप्शन देखते हैं, चलिए देख लेते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों पांच दिया है क्या, बिल्कुल पांच, मतलब पहला वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है, बिल्कुल क्लियर है। चलिए मेरे प्यारे बच्चों आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर दसवां। प्रश्न नंबर दसवां क्या है, तो प्रश्न नंबर दसवां बोला है कि बिंदुओं माइनस दो कामा छह और माइनस दो कामा दस को मिलाने वाले रेखाखंड के मध्य बिंदु के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। और मेरे प्यारे बच्चों मध्य बिंदु का निर्देशांक पूछ लिया है, तो मध्य बिंदु का निर्देशांक ज्ञात करने का फार्मूला आपको मालूम है। तो मध्य बिंदु का निर्देशांक अगर ज्ञात करना है तो अगर यक्स निर्देशांक ज्ञात करना है तो यक्स के लिए फार्मूला बनता है x one plus x two बटे टू, और y का निर्देशांक ज्ञात करना है तो y बराबर फार्मूला बनता है मेरे प्यारे बच्चों y one plus y two बटे टू, यह फार्मूला बनता है। अब मेरे प्यारे बच्चों इतना बात तो आपको मालूम ही होगा यहाँ पे कि यह है आपका एक्स वन, यह है आपका वाई वन, और यह हो गया आपका एक्स टू और यह हो गया आपका वाई टू। बस वैल्यू रखना है, आंसर ले जाइए। तो x बराबर मेरे प्यारे बच्चों क्या होगा, एक्स वन, एक्स वन का वैल्यू माइनस के दो और plus x two, x two का वैल्यू भी यहाँ पे है माइनस के दो और बटे में हो गया दो। और y बराबर क्या हो जाएगा, वाई वन, वाई वन का वैल्यू है आपका छः और प्लस वाई टू का वैल्यू कितना है दस और बटे में क्या हो गया दो।
तो हल करेंगे तो ये हो जाएगा x बराबर माइनस के दो, अब प्लस गुणा माइनस होगा तो हो जाएगा माइनस के दो बटे में दो, और y बराबर क्या हो जाएगा दस और छह सोलह बटे के दो हो जाएगा। इसे हल करेंगे तो x बराबर माइनस दो और माइनस दो हो जाएगा माइनस के चार बटे दो, और जब इसे कटाओगे तो हो जाएगा माइनस के दो, और इसी तरह इसे हल करोगे तो y बराबर दो आठ है सोलह, तो y बराबर आठ और x बराबर माइनस के दो। तो मूल बिंदु का जो निर्देशांक हो जाएगा वो हो जाएगा x कमा के y, और x का निर्देशांक कितना आ गया माइनस के दो और आठ का वैल्यू कितना आ गया y का वैल्यू आठ, तो माइनस दो कमा आठ जो है मूल बिंदु का निर्देशांक हो गया। ठीक है, मतलब जो मध्य बिंदु है, मध्य बिंदु का निर्देशांक, सॉरी मूल बिंदु कह रहा हूं, मध्य बिंदु का निर्देशांक कितना आ गया माइनस दो कमा आठ। तो माइनस दो कमा आठ का मतलब ये देखिए ये वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है मेरे प्यारे बच्चों, बहुत अच्छा। चलिए आगे बढ़ते हैं और प्रश्न नंबर दसवां अच्छे से समझ में आ गया आप लोगों को। अब बढ़ेंगे प्रश्न नंबर ग्यारह की तरफ। चलिए देखते हैं मेरे प्यारे बच्चों प्रश्न नंबर ग्यारह। देखिए प्रश्न नंबर ग्यारह क्या है। प्रश्न नंबर ग्यारह है कि किसी समबाहु त्रिभुज एबीसी में यदि एडी जो है लंब है बीसी पे, तो एडी स्क्वायर जो है वो बराबर होगा किसके। ये भी प्रश्न बहुत ज्यादा सिंपल, अब जैसे बोला है थोड़ा सा फिगर बनाना पड़ेगा, इससे बस समझ में आ जाएगा आप लोगों को। इसने बोल रखा है कि त्रिभुज एबीसी में, तो एक हम त्रिभुज बना लेते हैं समझने के लिए। एक मैंने त्रिभुज बना लिया एबीसी, तो नामकरण कर देते हैं, यह हो गया ए, यह हो गया बी और यह हो गया सी। इसने एक लाइन और बोला है कि यदि एडी जो है बीसी पर लंब है, बीसी पे एडी लंब है, तो यहाँ पे एडी बना देते हैं, तो एडी जो है देखिए बीसी पे लंब हो रहा है। ठीक है, चलिए फिर कह रहा है कि एडी स्क्वायर होगा, मतलब इसका एडी का अगर हम स्क्वायर करेंगे तो किसके बराबर होगा। तो सिंपल है, देखिए कैसे लगाएंगे। तो यहाँ पे एक त्रिभुज आपको दिख रहा होगा, त्रिभुज ए डी सी, छोटा वाला त्रिभुज दिख रहा है ना, बस लिखेंगे त्रिभुज ए डी सी में। अब त्रिभुज ए डी सी में क्या होगा, हम लगाएंगे पाइथागोरस प्रमेय से। तो त्रिभुज ए डी सी में पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से, तो यहां से हम लोग पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे एडीसी में। अब पाइथागोरस प्रमेय क्या कहता है मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पे देखिए ये हो गया नब्बे अंश, नब्बे अंश के सामने वाली भुजा हो जाएगा कर्ण, ये हो जाएगा लंब, ये हो जाएगा आधार। तो त्रिभुज ए बी एडीसी में पाइथागोरस अगर हम नियम लगाएं तो क्या होगा, कर्ण स्क्वायर, कर्ण आपके पास एसी है तो एसी स्क्वायर बराबर कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर, लंब आपके पास एडी है तो एडी का स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, आधार आपके पास क्या है डीसी है तो हो जाएगा डीसी का स्क्वायर। ये आपका पाइथागोरस नियम। अब मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे ध्यान से आप चीज एक समझिए कि यहाँ पे एक चीज आपको समझना पड़ेगा कि यहाँ पे जो एसी है, देखिए एसी, तो एसी जो भुजा है मेरे प्यारे बच्चों वो आपके बीसी के बराबर होगा, बराबर होगा कि नहीं? अब आप कहोगे क्यों सर बराबर कर रहे हैं, तो बराबर इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इसने बोला है कि किसी समबाहु त्रिभुज में जो ये त्रिभुज है वो त्रिभुज कैसा समबाहु, मतलब सभी भुजाएं बराबर हैं, तो सभी भुजाएं बराबर हैं तो जाहिर सी बात है कि एसी जो होगा वो बीसी के बराबर होगा, बीसी जो होगा वो एबी के बराबर होगा, सभी भुजाएं एक दूसरे के बराबर होंगी क्योंकि समबाहु त्रिभुज है। तो आप जब आपको मालूम चल गया कि यहाँ पे जो एसी भुजा होगा, यहाँ पे कॉर्नर लिख लीजिए, जो एसी भुजा होगा वो बीसी के बराबर होगा, होगा कि नहीं? बिल्कुल होगा क्योंकि समबाहु त्रिभुज है, इसमें कोई छुपाने वाली बात नहीं है। अब देखिए ये जो एसी है, एसी की जगह हम लोग लिखेंगे बीसी, तो एसी स्क्वायर की जगह हम लोग लिख देंगे इसको बीसी का स्क्वायर, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। और ये आपका एडी का स्क्वायर है तो यहाँ पे हो जाएगा एडी स्क्वायर, ये आपका डीसी का स्क्वायर है तो ये हो जाएगा डीसी स्क्वायर। यहाँ कोष्टक में लिख दीजिए कि चूंकि किस लिए हमने एसी स्क्वायर को बीसी स्क्वायर बनाया है, क्योंकि एसी जो है बीसी के बराबर है। यहाँ तक एक लाइन समझ में आ गया आप लोगों को? बिल्कुल मेरे प्यारे बच्चों। अब देखिए यहाँ पे एक चीज और समझना पड़ेगा, यहाँ पे जो बीसी है मेरे प्यारे बच्चों, देखिए ये जो बीसी है तो यहां से लेके यहां तक दूरी जो बीसी आपको दिख रही है, ये बीसी दूरी जो होगा वो डीसी का दुगना है कि नहीं, क्योंकि यह दोनों भुजाएं बराबर हैं, क्योंकि यह लंब समद्विभाजित करता है। तो ये जो बीसी दूरी है वो डीसी छोटी का क्या है, दुगना है। तो आपको कहोगे बीसी जो है वो दोगुना है किसका, डीसी का, हो है कि नहीं? बिल्कुल है। तो आप क्या करोगे मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ बीसी स्क्वायर जो किए हो ना, तो बीसी की जगह आप लिख दोगे टू डीसी, क्या लिख दोगे, टू डीसी का स्क्वायर, बिल्कुल बिल्कुल। और ये जो आपका है एडी का स्क्वायर प्लस डीसी का स्क्वायर, ऐसे रहने दो, जो एक कोष्टक में लिख देना कि हमने इसके कारण ये काम किया है। इसके बाद देखिए क्या हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों, दो का स्क्वायर करोगे तो हो जाएगा फोर डीसी स्क्वायर बराबर ये हो जाएगा आपका एडी स्क्वायर प्लस ये हो जाएगा आपका डीसी स्क्वायर। अब एक काम करेंगे कि आपका जो फोर डीसी स्क्वायर है यह प्लस डीसी स्क्वायर इधर आएगा तो माइनस के डीसी स्क्वायर हो जाएगा, बराबर इधर हो जाएगा आपका ए डी स्क्वायर, होगा कि नहीं? बिल्कुल होगा मेरे प्यारे बच्चों। चलिए अब काम करते हैं, फोर डीसी स्क्वायर में से एक डीसी स्क्वायर कट जाएगा तो हो जाएगा थ्री डीसी स्क्वायर बराबर इधर बच गया आपका ए डी स्क्वायर। क्लियर है? अब मेरे प्यारे बच्चों हमसे तो ए डी स्क्वायर ही पूछा था ना, तो ए डी स्क्वायर बराबर कितना गया, थ्री डी सी स्क्वायर। क्वेश्चन में देख लीजिए हमसे क्या पूछा था, हमसे क्वेश्चन में ए डी स्क्वायर ही पूछा था, तो थ्री डी सी स्क्वायर कहीं दिख रहा है, थ्री डी सी स्क्वायर कहिए चाहे सी डी स्क्वायर कहिए, दोनों बात एक ही है। तो डी वाला ऑप्शन जो होगा क्लियर हो जाएगा। चाहे आप इसको इस तरह लिखिए थ्री डी सी स्क्वायर, तो दोनों बात एक ही है, इसमें कंफ्यूज होने वाली कोई बात नहीं है। तो डी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे मेरे प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न देख लीजिए, प्रश्न नंबर बारह। देखिए प्रश्न नंबर बारह भी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको भी बहुत सिंपल तरीके से मैं आपको बताने वाला हूँ। प्रश्न नंबर बारह देखिए क्या है, बोला है कि त्रिभुज एबीसी के शीर्षों के निर्देशांक सात कमा पांच, पांच कमा सात माइनस तीन कमा तीन है। यदि बीसी का मध्य बिंदु डी है तो एडी की माप होगी। अब एक पेज ले लेता हूं, जैसे जैसे बोला है उसके लिए एक फिगर बनाना पड़ेगा हमें। पहले त्रिभुज एबीसी बोला है तो त्रिभुज एबीसी हम एक बना लेते हैं। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, एक त्रिभुज हम बना लेते हैं एबीसी, तो ये हो जाएगा ए, ये वाला पॉइंट है बी और ये वाला पॉइंट है सी। तो हमने त्रिभुज एबीसी बना लिया, ठीक है। निर्देशांक भी दिया है क्रमशः, ए का यह है, बी का निर्देशांक यह है, सी का निर्देशांक यह है। तो ए का निर्देशांक सात कमा पांच है तो मैंने सात कमा पांच लिख लिया। बी का निर्देशांक पांच कमा सात है तो पांच कमा सात लिख लिया। सी का निर्देशांक यहाँ पे दिया है माइनस के तीन कमा तीन, मैंने लिख दिया। बोला है कि यदि बीसी का मध्य बिंदु डी है तो बीसी का मध्य बिंदु यहाँ पे मेरे प्यारे बच्चों मैंने डी मान लिया कि बीसी का मध्य बिंदु डी है, तो एडी की माप है, एडी मतलब इसको मिलाना पड़ेगा तभी तो एडी का माप, और यह लंब होता है आपको मालूम है। तो एडी का माप हमसे पूछा हुआ है, ठीक है। अब देखिए कैसे हम लोग निकालेंगे। तो यहाँ पे मेरे प्यारे बच्चों एडी के माप हमसे पूछ रखा है, तो एडी का माप निकालने के लिए मेरे प्यारे बच्चों हमें डी का निर्देशांक चाहिए, क्योंकि डी का निर्देशांक अगर हमको मालूम चल जाएगा तो दो बिंदु के बीच की दूरी सूत्र निकालकर हम लोग निकाल सकते हैं, ठीक है, एडी का वैल्यू। तो डी हमें चाहिए, डी का हमें यहाँ पे निर्देशांक चाहिए, और डी जो है वो बीसी का मध्य बिंदु है, तो यहाँ पे मध्य बिंदु वाला सूत्र लगाकर डी का हम निर्देशांक निकाल सकते हैं। तो यहाँ लिखेंगे मेरे प्यारे बच्चों कि मध्य बिंदु, क्या लिखेंगे, मध्य बिंदु का निर्देशांक। और मध्य बिंदु यहाँ पे डी है तो मध्य बिंदु का निर्देशांक हमें निकालना पड़ेगा। तो मध्य बिंदु का निर्देशांक मतलब डी का निर्देशांक। तो मध्य बिंदु का निर्देशांक अगर आपको निकालना है तो फार्मूला जानते ही हैं कि अगर मध्य बिंदु का निर्देशांक निकालना है तो अगर x निकालना है तो x का निर्देशांक क्या होता है, x प्लस एक्स टू बटे टू, ठीक है। अगर इधर y निकालना है तो y का क्या होता है, y one plus y two बटे टू, यह फार्मूला होता है। तो यहाँ पे देख लीजिए मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पे अगर मैं x निकालूं तो x बराबर क्या होगा, x one, आई एक्स वन यहाँ पे क्या है पांच, और प्लस एक्स टू, तो एक्स टू यहाँ पे क्या है मेरे प्यारे बच्चों माइनस के तीन, तो यह माइनस के तीन यहाँ पे लिखेंगे और बटे में दो, तो यहाँ दो लिख देंगे। Y निकालना है तो y बराबर क्या हो जाएगा वाई वन, वाई वन यहाँ पे सात और प्लस वाई टू यहाँ पे क्या है तीन और बटे में दो, तो यह हो जाएगा x बराबर पांच प्लस गुणा माइनस होगा तो माइनस के तीन बटे दो, पांच में से तीन जाएगा तो ये हो जाएगा दो बटे दो, और दो से दो कैंसिल हो जाएगा तो एक, तो x बराबर मेरे प्यारे बच्चों क्या आ गया एक, और इधर y बराबर क्या हो जाएगा सात तीन दस बटे दो और दो पाँच दस, y बराबर क्या आ गया पांच, तो y बराबर पांच x बराबर एक, तो d का जो निर्देशांक है वो आ गया एक कामा के पांच, तो यहाँ पे d का निर्देशांक तो आ गया हमारे पास कितना एक कामा के पांच। अब हम निकालेंगे मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पे AD का वैल्यू पूछा है, अब हम निकालेंगे AD। अब मैं इसको पूरा ढक देता हूँ, ठीक है। अब d का वैल्यू मालूम चल गया, अब AD का हमें निर्देशांक निकालना है, तो और AD के वैल्यू निकालना है, तो AD का अगर हम निकालेंगे कि AD की माप कितना होगा तो दो बिंदु के बीच की दूरी सूत्र लगेगा, तो दो बिंदु के बीच की दूरी का सूत्र क्या होता है, करणी में x one minus x two का होल स्क्वायर और plus y one minus y two का होल स्क्वायर होता है, यही होता है। तो चलिए यहाँ पर लिखेंगे AD बराबर अब, तो AD बराबर क्या होगा मेरे प्यारे बच्चों, करनी में एक्स वन, तो एक्स वन का वैल्यू क्या है सात।
और माइनस एक्स टू का वैल्यू क्या है एक, तो सात माइनस एक का whole square plus y one, y one का वैल्यू कितना है पाँच, माइनस वाई टू का वैल्यू कितना है पाँच, इसका हो जाएगा होल स्क्वायर। तो यहाँ से अगर हम ए डी का वैल्यू निकालें तो ए डी बराबर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों, सात में से एक जाएगा तो छह का होल स्क्वायर और प्लस पाँच में से पाँच गया तो जीरो का हो जाएगा होल स्क्वायर। तो यहाँ से अगर हम ए डी निकालें तो ए डी बराबर हो जाएगा करनी में छह का स्क्वायर करोगे तो छत्तीस और प्लस जीरो का स्क्वायर करोगे तो जीरो। तो यहाँ से ए डी बराबर क्या आ जाएगा, करनी में छत्तीस में जीरो जोड़ोगे तो छत्तीस। तो यहाँ से ए डी अगर हम निकालें तो ए डी बराबर क्या हो जाएगा, छत्तीस का वर्गमूल क्या होता है छह, तो ए डी का वैल्यू कितना आ गया छह मात्रक। क्या आ गया मेरे प्यारे बच्चों, छह मात्रक आ गया ए डी की दूरी। तो देखिए छह मात्रक दिया है, देना ही चाहिए उसको। सी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों। अभी इतना आराम से और इतना डिटेल में कोई समझाने वाला आपको नहीं मिलेगा। क्लियर है मेरे प्यारे बच्चों। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर तेरह। चलिए देखते हैं तेरहवां प्रश्न क्या है कि यदि सेक थीटा बराबर दो हो तो थीटा का मान क्या होगा। देखिए ये भी प्रश्न बहुत ज्यादा सिंपल है। सबसे पहले इस प्रश्न को क्या करेंगे हम लोग नोट करेंगे। तो यहाँ पे दिया है सेक थीटा बराबर दो और पूछ रहा है कि थीटा बराबर क्या होगा, क्वेश्चन मार्क। अब हम क्या करेंगे मेरे प्यारे बच्चों कि सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे सेक थीटा, और सेक थीटा बराबर दो दिया है ना, तो इधर सेक है तो सेक के ही टर्म में हम लोग देखेंगे कि सेक का कितना अंश का मान जो होता है दो होता है। तो आप कहोगे कि सेक साठ अंश का मान दो होता है, तो इस दो को हम लिख सकते हैं सेक साठ अंश। बिल्कुल बिल्कुल। यहां से क्या होगा, सेक से सेक कैंसिल हो जाएगा, बच जाएगा थीटा, थीटा बराबर साठ अंश। यही वैल्यू तो पूछा था कि थीटा का मान क्या होगा, तो थीटा का मान तो साठ अंश होगा। मतलब कि बी वाला ऑप्शन देखिए, बी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा साठ अंश। तो कितना ही ज्यादा सिंपल है मेरे प्यारों, चुप क्या ही बताएं आपको। अगला प्रश्न देखिए क्या है, प्रश्न नंबर फोर्टीन, प्रश्न नंबर चौदह। देखिए प्रश्न नंबर चौदह क्या है, कह रहा है कि cosec square theta minus cot square theta, और एक कोष्टक में दिया है one minus cos square theta का मान। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन को नोट करेंगे। क्वेश्चन हमारे पास क्या है मेरे प्यारे बच्चों, कोसेक स्क्वायर थीटा माइनस के इधर दिया है कॉट स्क्वायर थीटा, कोष्टक बंद, कोष्टक को हमने कर दिया बंद, और एक कोष्टक में दिया है आपको one minus cos square theta दे रखा है। अब हम क्या करेंगे, ध्यान से इसको समझने का प्रयास करेंगे। देखिए कोसेक थीटा का फार्मूला होता है, कोसेक थीटा को मेरे प्यारे बच्चों हम लोग कैसे लिख सकते हैं उसको देखिए। तो कोसेक स्क्वायर थीटा को हम लोग लिख सकते हैं वन बटे साइन स्क्वायर थीटा, लिख सकते हैं कि नहीं, बिल्कुल लिख सकते हैं, ये फार्मूला होता है। अब माइनस कॉट स्क्वायर थीटा को हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसको हम लोग लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर थीटा और बटे साइन स्क्वायर थीटा। जिनको फार्मूला मालूम होगा तो उनको कोई भी दिक्कत नहीं होगी समझने में। और एक क्वेश्चन में दिया है one minus cos square theta, तो इसको इसी तरह नोट कर दो, one minus cos square theta कोष्टक बंद। अब मेरे प्यारे बच्चों ध्यान से समझने का प्रयास कीजिए। यहाँ पे आप एलसीएम ले लीजिए, Sine square theta sine square theta, तो एलसीएम भी कितना होगा, साइन स्क्वायर थीटा ही होगा। Sine square theta sine square theta cancel बच गया यहाँ पर one minus sine square theta से भी कैंसिल बच गया यहाँ पे कॉस स्क्वायर थीटा, कोष्टक मैंने कर दिया बंद, इधर बच गया आपका one minus cos square theta बच गया। ठीक है, क्लियर है। चलिए अब मेरे प्यारे बच्चों देखिए ध्यान से, one minus cos square theta बराबर होता है साइन स्क्वायर थीटा, ये फार्मूला होता है। ठीक है, one minus cos square theta बराबर साइन स्क्वायर थीटा होता है, और नीचे तो आपका साइन स्क्वायर थीटा दे ही रखा है, और इंटू में देखिए one minus cos square theta बराबर क्या होता है, साइन स्क्वायर थीटा होता है। तो यहां से आप देखेंगे कि साइन स्क्वायर थीटा से साइन स्क्वायर थीटा जो है मेरे प्यारे बच्चों कैंसिल हो गया। ठीक है, तो यहाँ बचा क्या मेरे प्यारे बच्चों, सिर्फ साइन स्क्वायर थीटा बच गया, साइन स्क्वायर थीटा। क्लियर है, क्लियर है। तो साइन स्क्वायर थीटा मेरे प्यारे बच्चों देखिए ऑप्शन में दिया है, साइन स्क्वायर थीटा मतलब डी वाला ऑप्शन देखिए, साइन स्क्वायर थीटा, चौथा वाला ऑप्शन जो है इस प्रश्न का क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत मेरे प्यारे बच्चों यहां तक बताइए कमेंट करके, कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर यहाँ पे देखेंगे पंद्रह। प्रश्न नंबर पंद्रह देखिए क्या है। प्रश्न नंबर पंद्रह मेरे प्यारे बच्चों कि एक लंबवृत्तीय बेलन के आधार का जो क्षेत्रफल है वो नौ पाई सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो उसके आधार की त्रिज्या होगी। यह प्रश्न पूछा है कि उसके आधार की त्रिज्या होगी। अब मेरे प्यारे बच्चों देखिए यह क्या दिया है, एक लंबवृत्तीय बेलन के आधार का क्षेत्रफल, तो लंबवृत्तीय बेलन के आधार का क्षेत्रफल, अब बेलन आप जानते हो कैसे बनता है, बेलन ऐसे बनता है मेरे प्यारे बच्चों, ये है आपका बेलन, और बेलन का जो आधार होता है वो होता है वृत्ताकार। तो बेलन के आधार का क्षेत्रफल दिया, मतलब वृत्त का क्षेत्रफल दिया है, तो यहाँ पर लिखेंगे कि बेलन के आधार का क्षेत्रफल, तो यहाँ लंबवृत्तीय बेलन है ना, तो यहाँ लिखेंगे लंबवृत्तीय, क्या लिखेंगे, लंबवृत्तीय बेलन के आधार का क्षेत्रफल, आधार का क्षेत्रफल। तो लंबवृत्तीय बेलन के आधार का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, क्योंकि वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर होता है। अब यही पाई आर स्क्वायर बराबर हमको दिया है नौ पाई, तो लंबवृत्तीय बेलन के आधार का क्षेत्रफल यहाँ पे दे रखा है नौ पाई, तो इसके जगह हम नौ पाई लिख देंगे, बराबर इधर है आपका पाई आर स्क्वायर. अब कटाइए तो आप कहोगे कि पाई से पाई कैंसिल, अरे ये पाई से पाई कैंसिल, इधर बच गया नौ, इधर हो गया आपका आर स्क्वायर. तो यहाँ जब आर निकालोगे तो आर बराबर क्या हो जाएगा, वर्ग इधर जाएगा तो वर्गमूल, नौ को वर्गमूल तीन होता है, तो आर का वैल्यू कितना आ गया, तीन आ गया। तो पूछा है कि उसके आधार की मेरे प्यार जो त्रिज्या होगी, तो उसके आधार की त्रिज्या कितनी हुई, तीन सेंटीमीटर। तो तीन सेंटीमीटर दिया है, बिल्कुल दिया है, ये वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर पंद्रह का। क्लियर है मेरे प्यारे बच्चों, बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लीजिए, प्रश्न नंबर यहाँ पे सोलह। प्रश्न नंबर सोलह देख लीजिए क्या है कि चार सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के अंतर्गत खींचे जा सकने वाले वर्ग के क्षेत्रफल होगा। अब मेरे प्यारे बच्चों ये देखिए, चार सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के अंतर्गत, ठीक है, तो चार सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के अंतर्गत खींचे जा सकने वाले वर्ग का क्षेत्रफल, मतलब मेरे प्यारे बच्चों देखो ये चित्र ऐसे बनेगा, ये वर्ग है और यहाँ पे ऐसे ये फिगर ऐसा बनेगा। यह जो वृत्त है ये वृत्त चार सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त है और उस वृत्त के अंदर हम खींचे जा सकने वाले वर्ग, ये वर्ग का क्षेत्रफल हमसे पूछा है कि उसके बीच में जो वर्ग खींचा जा रहा है उसका क्षेत्रफल क्या होगा। अब मेरे प्यारे बच्चों ध्यान समझिए, और इसका यह है विकर्ण, ठीक है, विकर्ण, यह भुजा है ए, इसकी भुजा ए, ये ए, क्योंकि वर्ग की सभी भुजाएं बराबर होती हैं, ये बात आपको भी मालूम है। अब मेरे प्यारे बच्चों देखिए यहाँ पे कह रहा है कि चार सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के अंतर्गत खींचे जा सकने वाले वर्ग का क्षेत्रफल होगा। यहाँ पे त्रिज्या आपको दे रखा है आर बराबर चार सेंटीमीटर मेरे प्यारे बच्चों दे रखा है, आर बराबर चार सेंटीमीटर है। अब मेरे प्यारे बच्चों अगर हम व्यास निकालें, व्यास की अगर हम बात करें तो व्यास कितना होगा मेरे प्यारे बच्चों, तो व्यास क्या होता है, त्रिज्या का दुगना होता है, मतलब टू आर होता है व्यास, तो ये हो जाएगा टू इंटू are का वैल्यू चार, तो चार दूनी के आठ सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर व्यास दे दिया। ये पूरी के पूरे अगर हम व्यास की बात करें तो व्यास कितना है, आठ सेंटीमीटर पूरा का पूरा व्यास आ गया इसका, ठीक है। अब सबको मालूम है कि भुजा हमने ए माना है, तो यहाँ लिखेंगे कि माना भुजा ए, माना भुजा ए, भुजा को मैंने ए माना है, तो वर्ग का जो विकर्ण होगा मेरे प्यारे बच्चों, किसका, वर्ग का विकर्ण, तो वर्ग का जो विकर्ण होता है, तो वर्ग का जो यहाँ पे जो विकर्ण आप देख रहे हो, तो वर्ग का विकर्ण जो है वो वृत्त के व्यास के बराबर है, क्योंकि यही वर्ग का विकर्ण है और यही वृत्त का क्या है, व्यास है। तो वर्ग का विकर्ण वृत्त के व्यास के बराबर है, वृत्त के व्यास के क्या है मेरे प्यारे बच्चों, बराबर है। तो वर्ग का विकर्ण तो करणी में टू ए होता है, ये बात आपको भी मालूम है। और वृत्त का व्यास अभी आया है आठ सेंटीमीटर, तो यहाँ से अगर हम ए का वैल्यू निकालूं तो ए बराबर क्या हो जाएगा, आठ बटे करणी में क्या हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों, दो हो जाएगा। आठ बटे करणी में क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब ए का वैल्यू मालूम चल गया और वर्ग का क्षेत्रफल पूछा है, भुजा तुमको मालूम चल गया ना, तो वर्ग का क्षेत्रफल जो होगा, तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा स्क्वायर, मतलब ए स्क्वायर। तो ए का वैल्यू तो आपको मालूम चल गया कि आठ बटे करणी में दो होता है, इसी का आप कर दो स्क्वायर, तो आठ का स्क्वायर करोगे तो चौसठ, करणी में दो का स्क्वायर करोगे तो सिर्फ दो ही आने वाला है, दो से कटा दोगे चौसठ को तो आ जाएगा बत्तीस, तो क्षेत्रफल है तो सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा, तो बत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा मेरे प्यारे बच्चों इसका आंसर। तो बत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर दिया है, तो आप देख पा रहे हो कि बी वाला ऑप्शन जो होगा वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सोलह का। तो सोलह का बी वाला जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया मेरे प्यारे बच्चों? चलिए बिल्कुल आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर सत्रह की तरफ। चलिए मेरे प्यारे बच्चों देख लीजिए प्रश्न नंबर सत्रह। अब प्रश्न नंबर सत्रह क्या है उसको थोड़ा ध्यान दीजिए। बोला है कि निम्नलिखित सारणी के माध्य होगा, मतलब ये सारणी दिया हुआ है, आपसे माध्य पूछा है, ठीक है, कि माध्य क्या होगा। और इसमें आपको एक कॉलम में वर्ग अंतराल देखने को मिल रहा होगा, एक कॉलम में बारंबारता देखने को मिल रहा होगा। माध्य निकालने आप बहुत ही ज्यादा सिंपल है मेरे प्यारे बच्चों, उसके लिए आपको सारणी बनानी पड़ेगी। तो दो सारणी तो यहीं से बन जाता है, वर्ग अंतराल बारंबारता को तो देख के ही बना लोगे। देखिए कैसे हल करेंगे। तो पहली सारणी जो बनता है वो वर्ग अंतराल का बनता है, वर्ग अंतराल। तो पहला तो भाई देख के ही बना लोगे वर्ग अंतराल, और दूसरा जो सारणी बनता है यहाँ पे मैं इस तरह लिख देता हूं, दूसरा जो सारणी बनेगा वो बारंबारता का बनेगा। किसका? बारंबारता। ये भी देख के बना लोगे, बारंबारता, ठीक है। बारंबारता को मेरे प्यारे बच्चों एफ आई से डिनोट करते हैं। किससे? एफ आई से। और दो कॉलम अपने से बनाना पड़ता है। एक कॉलम बनता है मेरे प्यारे बच्चों एक्स आई का, एक्स आई जिसे मध्यमान बोलते हैं, ठीक है। और एक कॉलम बनता है मेरे प्यारे बच्चों F I into X I का। यही दो कॉलम आपने अलग से बनाना पड़ता है। इस तरह आपको लाइन नहीं खींचना, आपको स्केल से सीधी लाइन खींचना है। ये तो बस मैं समझाने के लिए आपको इस तरह की लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है। बाकी आपको स्केल से सीधा सीधा लाइन खींचना है, ये बात याद रखना है। वर्ग अंतराल देख के लिख लो। वर्ग अंतराल कितना है? तीन पांच, तो तीन से पांच। इसके बाद है पांच से सात, तो नीचे लिखिए पांच से सात, फिर सात से नौ, तो लिखेंगे सात से नौ, फिर नौ से ग्यारह, फिर नौ से ग्यारह आपने लिख दिया। बारंबारता देख लीजिए, तीन से पांच वर्ग अंतराल का बारंबारता चार है, तो इसके साइड में चार लिखेंगे। पांच से लेकर सात के वर्ग अंतराल में बारंबारता दो है, तो यहाँ पे लिखेंगे दो। इसके बाद है एक और इसके बाद है तीन, तो मैंने तीन लिख दिया। जैसे था दोनों हमने उतार दिया। एक्स आई क्या होता है? एक्स आई मध्यमान होता है। मध्यमान कैसे निकाला जाता है मेरे प्यारे बच्चों? तो इन दोनों को जोड़ लीजिए, पांच और तीन आठ, और आठ का ही तो आधा करेंगे तो हो जाएगा चार। इसी तरह सात और पांच बारह, बारह का आधा करोगे तो हो जाएगा छह। सात और नौ सोलह, सोलह का आधा करोगे तो हो जाएगा आठ। नौ और ग्यारह बीस, बीस का आधा करोगे दस। ऐसे मध्यमान निकाला जाता है। इसके बाद है F I into X I, तो एफ आई और इंटू एक्स आई मतलब इन दोनों का गुणा कीजिए तो चार चौको ये हो जाएगा सोलह, ये हो जाएगा छह दूनी के बारह, ये हो जाएगा आठ एकम आठ, ये हो जाएगा दस तिहाई के तीस। क्लियर है? चलिए, और यहाँ से इसको कर दीजिए मेरे प्यारे बच्चों, आप इसको पैक कर दिया आपने। चलिए, यह है आपका बारंबारता एफ आई, तो इसको लिखेंगे हम लोग सिग्मा एफ आई। अब सिग्मा एफ आई मतलब सिग्मा मतलब योग, सिग्मा मतलब क्या होता है? योग, मतलब एफ आई का पूरा योग बताइए। तो चार दो छह, छह एक सात, सात तीन दस, तो सिग्मा एफ आई के वैल्यू दस आ गया। इसी तरह यहाँ पे इसका हम लोग निकालेंगे sigma F I into X I का, मतलब इसका योग, तो यहां से जोड़िए तो बारह आठ बीस और तीस बीस पचास, और पचास और सोलह कितना होता है? छप्पन। ठीक है, पचास और सोलह कितना हो? छप्पन है, छाछठ ना, कितना हो जाएगा? छाछठ। चलिए अब मेरे प्यारे बच्चों देखिए, अब हमें निकालना था माध्य। अब फार्मूला आपको मालूम होना चाहिए कि माध्य जिसे हम लोग एक्स बार से डिनोट करते हैं, तो एक्स बार बराबर माध्य बराबर फार्मूला क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों? फार्मूला होता है sigma F I into X I और बटे में होता है सिग्मा एफ आई। तो यहाँ पे sigma F I into X I के वैल्यू छाछठ दे रखा है, सिग्मा एफ आई के वैल्यू यहाँ पे दस दे रखा है, दस का भाग दे दोगे इसमें तो सिक्स पॉइंट सिक्स आंसर देखने को मिलेगा। यह है माध्य, ठीक है, सिक्स पॉइंट सिक्स। देखिए आंसर में दिया है सिक्स पॉइंट सिक्स, बिल्कुल दिया होगा, सी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है मेरे प्यारे बच्चों? सारे बच्चों को समझ में आ गया? बिल्कुल समझ में आएगा, क्यों नहीं आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए प्रश्न नंबर अट्ठारह, प्रश्न नंबर अठारह मेरे प्यारे बच्चों कि एक पासे को एक बार फेंका जाता है, मतलब एक पासे को सिर्फ एक बार फेंके तो अभाज्य संख्या के आने की प्रायिकता क्या होगी। तो मेरे प्यारे बच्चों एक पासे को अगर एक बार फेंकते हो तो कुल संभव परिणाम कितना होगा, लिखेंगे कुल संभव परिणाम, कुल संभव परिणाम बराबर क्या होगा मेरे प्यारे बच्चों, तो कुल संभव परिणाम क्या होगा। अब आप ही बताइए, एक पासा में छह फलक होते हैं, तो ये किसी भी पासे को, जैसे लूडो होता है, लूडो को अगर आप फेंक दिए तो या तो एक आएगा, या तो दो आएगा, या तो तीन आएगा, तो चार आएगा, तो पांच आएगा, तो छह। तो कुल संभव परिणाम कितने हैं, छह, मतलब छह टोटल आ सकता है, चाहे पांच आ जाए, चाहे चार आ जाए, चाहे तीन आ जाए, चाहे दो आ जाए, चाहे एक आ जाए। और उसमें भी बोला कि अभाज्य संख्या आने की प्रायिकता, मतलब अभाज्य संख्या आने की प्रायिकता। तो मेरे प्यारे बच्चों आप बताइए कि अभाज्य संख्या पूछा है कि उसमें से भी अभाज्य संख्या आने की प्रायिकता क्या होगी। तो अभाज्य संख्या कौन कौन सी है, या तो दो आ सकता है, या तो तीन आ सकता है, या तो पांच, यही अभाज्य संख्या है ना। तो अभाज्य संख्या मतलब कि यहाँ पे अनुकूल परिणाम, ये तो कुल संभव परिणाम है, और अनुकूल परिणामों की संख्या कितनी हो जाएगी, यहाँ लिखेंगे अनुकूल परिणामों की संख्या, तो अनुकूल परिणामों की संख्या बराबर कितना हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों, तो अनुकूल परिणामों की संख्या टोटल कितनी है, तीन है, एक दो तीन, या तो दो आएगा तो तीन आएगा तो पांच आएगा। अब हमें ज्ञात करना मेरे प्यारे बच्चों प्रायिकता, तो प्रायिकता का फार्मूला मालूम है ना, बस फार्मूला अगर मालूम है तो तुरंत कर पाओगे। तो प्रायिकता का फार्मूला क्या होता है, प्रायिकता बराबर अनुकूल परिणाम क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों, अनुकूल परिणाम बटे में मेरे प्यारे बच्चों होता है स, कुल संभव परिणाम। क्या होता है, कुल संभव परिणाम होता है, कुल संभव परिणाम, या लिखेंगे कुल संभव परिणाम। क्लियर है, यह है फार्मूला मेरे प्यारे बच्चों। तो यहाँ पे अनुकूल परिणामों की संख्या कितनी है, तीन, और सभी संभव परिणाम कितना है, छह, तो तीन एकम तीन, तीन दूनी के छह, एक बटे के दो जो है वो प्रायिकता आ जाएगा मेरे प्यारे बच्चों, प्रायिकता एक बटे के दो। बी वाला ऑप्शन जो है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर अठारह का। समझ में आ गया आप लोगों को, किसी बच्चे को डाउट नहीं होना चाहिए। चलिए मेरे प्यारे बच्चों आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लीजिए, प्रश्न नंबर उन्नीस। प्रश्न नंबर उन्नीस देखिए क्या है। प्रश्न नंबर उन्नीस है कि यदि किसी आवृत्ति वितरण का माध्य जो है वो बीस दशमलव पांच तथा माध्यिका इक्कीस हो तो उसका बहुलक होगा। अब मेरे प्यारे बच्चों इसका भी एक फार्मूला होता है, फार्मूला अगर आपको मालूम है तो इस क्वेश्चन को मिनटों में कर पाओगे। तो फार्मूला क्या होता है उसको नोट कीजिए। फार्मूला होता है बहुलक बराबर, यहाँ लिख लीजिए, नोट कर लीजिएगा। बहुलक बराबर मेरे प्यारे बच्चों फार्मूला होता है तीन गुणे माध्यिका। क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों, तीन गुणे माध्यिका होता है और माइनस में दो गुणे माध्य होता है, माइनस के दो गुणे माध्य होता है।
अब यहां से हम लिखेंगे बहुलक बराबर, क्योंकि बहुलक ही पूछा है, तो बहुलक बराबर तीन गुणे माध्यिका, माध्यिका का वैल्यू इक्कीस दे रखा है तो हम लोग इक्कीस लिखेंगे, माइनस दो गुणे माध्य का वैल्यू आपको बीस दशमलव पांच दे रखा है तो बीस दशमलव पांच, यह हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों तीन एकम तीन और तीन दूनी के छह, तिरसठ माइनस बीस दशमलव पांच के दुगना करेंगे तो मेरे प्यारे बच्चों कितना जाएगा, बीस दूनी के चालीस से एक इकतालीस आ जाएगा, और तिरसठ में से इकतालीस घटा दोगे तो मेरे प्यारे बच्चों कितना हो जाएगा दो, और यहाँ पे दो बाईस, कितना हो जाएगा बाईस जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। मतलब बहुलक बराबर कितना आ जाएगा बाईस। देखिए बाईस दिया है, जरूर से जरूर देना चाहिए, डी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल मेरे प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए क्वेश्चन नंबर बीसवां। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बीसवां है कि निम्नलिखित में से कौन सी घटना प्रायिकता नहीं हो सकती। तो मेरे प्यारे बच्चों इसमें से कौन सी घटना प्रायिकता नहीं हो सकती, तो चार बटे तीन जो है वो प्रायिकता नहीं हो सकती, क्योंकि अभी हम चार में तीन का अगर हम भाग दे दें तो ये हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों कितना, एक पॉइंट तीन एकम तीन, यहाँ पे हो जाएगा एक, फिर जीरो बढ़ाओगे जीरो, ये हो जाएगा तीन तिहाई नौ, फिर एक, ठीक है, तो इसका मान जो है वो एक से अधिक है। बोला क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती। तो देखो प्रायिकता हमेशा एक से मेरे प्यारे बच्चों एक हो या एक से मेरे प्यारे बच्चों कम होना चाहिए, तभी वो प्रायिकता कहलाएगा। एक हो या एक से कम, एक से अधिक होगा तो प्रायिकता नहीं कहलाएगा। तो यहाँ पे एक से अधिक हो रहा है क्योंकि एक पॉइंट जीरो थ्री हो रहा है, इसलिए प्रायिकता नहीं होगा। इसका एक से कम होगा, ये तो खुद ही एक है, इसका वैल्यू भी एक से कम होगा। ये जो चार बटे तीन का मान जो है एक से अधिक है, और एक से अधिक जब होगा तो प्रायिकता नहीं हो सकता, क्योंकि प्रायिकता एक होता है या एक से कम होता है। ये बात अच्छे से याद रखना आप लोग। तो इसका ए वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो ये तो बीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन थे, बीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैंने अच्छे तरीके से समझा दिया आप लोगों को, आई होप क्लियर हो गया होगा। अब आता है खंड ब, और खंड ब को मैं अगले वीडियो में आपको कवर कराने वाला हूँ, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी तो आप भी नहीं उसको कवर कर पाओगे। तो यहाँ पे खंड और नोट कर लो, खंड ब में बता दूंगा, उसको क्लियर कर देना, सत्तर में सत्तर नंबर बिल्कुल हो जाएंगे पक्के। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को जरूर लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। मिलेंगे एक प्यारे से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।